हेलो फ्रेंड्स, InfoLap में आपका स्वागत है। आज की वीडियो में हम बात करेंगे बेटा हो या बेटी, उनका माँ बाप की प्रॉपर्टी में कितना हक है और उनको प्रॉपर्टी के अंदर कितना शेयर मिलेगा। इस चीज़ को आज डिटेल में हम वीडियो में डिस्कस करेंगे। चैनल पे आप नए हैं और हमारे चैनल को आपने अब तक नहीं सब्सक्राइब किया है तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब करें एंड बेल नोटिफिकेशन को प्रेस करें for all latest updates and videos. Friends, जो प्रॉपर्टी होती है वो दो तरीके की होती है। पहली जो है वो स्व अर्जित प्रॉपर्टी, खुद से कमाई हुई property, self acquired property, and second ancestral property, पैतृक संपत्ति, जो संपत्ति पीढ़ी दर पीढ़ी अगली जनरेशन को पास होती है, मतलब विरासत में मिलने वाली प्रॉपर्टी। प्रॉपर्टी के इन दोनों ही केसेस के ऊपर आज वीडियो के अंदर हम डिटेल में डिस्कशन करेंगे। सबसे पहले फर्स्ट केस डिस्कस करते हैं। सबसे पहला केस जो है वो है self acquired property का, खुद से कमाई हुई प्रॉपर्टी का। अगर माता पिता ने अपनी संपत्ति को खुद से कमाया है, उनकी self acquired property है, तो वो उस प्रॉपर्टी को अपने विश के अकॉर्डिंग डिस्ट्रीब्यूट कर सकते हैं बच्चों में, चाहे तो वो किसी एक बच्चे को भी सारी प्रॉपर्टी दे सकते हैं। और इसके अलावा वो पूरी की पूरी प्रॉपर्टी चाहे तो उसका दान भी कर सकते हैं, उसको किसी के अंदर गिफ्ट भी दे सकते हैं, चाहे बच्चों को उस प्रॉपर्टी से बेदखल भी कर सकते हैं। बट ऐसा कब होगा? self acquired property के केस में, खुद से कमाई हुई प्रॉपर्टी के केस में। एंड अगर पिता की डेथ हो जाती है, उन्होंने कोई वसीयतनामा नहीं लिखा है, तो self acquired property के केस में उनकी जो प्रॉपर्टी है वो बच्चों के बीच में इक्वली डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगी। सपोज एक बेटा है, एक बेटी है, तो दोनों के बीच में 50-50% शेयर डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा प्रॉपर्टी का। अब डिस्कस करते हैं सेकेंड केस, ancestral property का, पैतृक संपत्ति का। वो संपत्ति जिसको पीढ़ी दर पीढ़ी आगे नेक्स्ट जनरेशन को मिलती आ रही है, ऐसी प्रॉपर्टी को विरासत में मिलने वाली प्रॉपर्टी भी कहते हैं। Ancestral property, पैतृक संपत्ति के केस में कोई भी माँ बाप अपने बच्चों को प्रॉपर्टी से बेदखल नहीं कर सकता। उसमें बेटा हो या बेटी, उनका बराबर का हक होगा पैतृक संपत्ति में। और ना ही कोई पिता ऐसा कर सकता है कि ancestral property का केस है और वो सारी की सारी प्रॉपर्टी किसी एक बच्चे के ही नाम पे कर दे। ऐसा इसलिए क्योंकि जो हमारा कानून कहता है वो ये कहता है कि जो ancestral property है, पैतृक संपत्ति है, वो माँ बाप ने भी खुद से नहीं कमाई है, और ये जो संपत्ति है विरासत में मिलने वाली संपत्ति है जो जनरेशन बाय जनरेशन आगे ट्रांसफ़र होती आ रही है। अब एक बहुत ही इंपॉर्टेंट बात मेरी नोट करना, पैतृक संपत्ति ancestral property के केस में अगर कोई पिता अपनी सारी की सारी प्रॉपर्टी किसी वसीयत के थ्रू किसी एक बच्चे को दे देता है या फिर उसको इक्वली डिस्ट्रीब्यूट नहीं करता, तो ऐसे केस में जो भी दूसरा बच्चा है जिसको प्रॉपर्टी नहीं मिली, वो ट्रांसफ़र ऑफ प्रॉपर्टी एक्ट के तहत पिटीशन फाइल कर सकता है कोर्ट में अपना शेयर क्लेम करने के लिए, और डेफिनेटली उसको कोर्ट से रिलीफ भी मिलेगा।
फ्रेंड्स, एक इंपॉर्टेंट बात मेरी और नोट करना, चाहे ancestral property का केस हो या फिर खुद से कमाई हुई संपत्ति का केस हो, जो बेटियां हैं वो दोनों ही केस के अंदर बराबर की हकदार हैं। और इसके ऊपर मैंने एक डिटेल वीडियो भी बनाई है, लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, आप चाहें तो उस इन्फॉर्मेटिव वीडियो को देख सकते हैं। फ्रेंड्स, प्रॉपर्टी से रिलेटेड दोनों केसेस, चाहे वो self acquired property खुद से कमाई हुई प्रॉपर्टी का हो या फिर ancestral property पैतृक संपत्ति विरासत में मिलने वाली प्रॉपर्टी का हो, वो हमने डिटेल में डिस्कस करा। आपका फिर भी कोई लीगल डाउट है तो आप मेरे को email के थ्रू भेज सकते हैं। email मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है। आई होप आपको ये इन्फॉर्मेटिव वीडियो अच्छी लगी होगी, तो लाइक बटन को प्रेस करें और इस यूज़फुल इन्फॉर्मेशन को शेयर करें among your friends and family members, क्योंकि नॉलेज जो है वो शेयर करने से ही बढ़ती है। चैनल पे आप नए हैं और हमारे चैनल को आपने अब तक नहीं सब्सक्राइब किया है तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब करें एंड बेल नोटिफिकेशन को प्रेस करें for all latest updates and videos. Thanks for watching InfoLap.